कि पहाडों से एक आवाज आई थी ये कहानी दादी ने सुनाई थी एक परी रहती थी बादलों में एक लड़का गिना जाता था पागलों में कहता था बादलों से कोई आने वाला है जमीन पर उतर कर मेरी सांसों में समाने वाला है उसे बिना देखे इजहार करता हूँ कहता था मैं उसे खुछ से भी जादा प्यार करता हूं इतना सब सुनकर परी ने जमीन पर आने की ठानी मा ने रोका बाबा ने समझाया पर किसी की एक न मानी रात का वक्त चारो तरफ अंधेरा था रोशनी के नाम पर बस चांद का बसेरा अब चांद से याद आया है कि चांद की नहीं देख रहा है मेरे सामने कौन खड़ा है कुछ बोलता क्यों नहीं इस तरह चुपपी सादे क्यों मोन ख़़ा है फिर उसने कहा कि मा बाबा घर बार सब छोड़ दिया मैंने बहुत खाब सजाये थे काफी उंचा उड़ना था सब तोड़ दिया मैंने आज से मेरे किस से मेरी धड़कन की बेता भी तुम हूँ